जय हिंद। देखिए, हम आपको बोले थे पीएफ अकाउंट के बारे में समझा देंगे, और पीएफ भी दो डिजाइन के होते हैं, ईपीएफ और पीपीएफ। हालाँकि उसका दो और कैटेगरी है, वीपीएफ एंड जीपीएफ, उस सब के बारे में समझाते हैं। देखिए, पीएफ जो होता है ना, उसको फुल फॉर्म होता है Provident Fund. Provident Fund मतलब होता है भविष्य निधि, मतलब आगे जाकर होने वाला खर्चा, भविष्य निधि। अब आप जैसे समझिए, भारत में हर इंसान छोटे या बड़े काम में लगा हुआ है, उसको पैसे मिल रहे हैं, उसकी जिंदगी चल रही है, लेकिन कब उसको पैसे आने बंद हो जाएँगे या फिर उसका जॉब चला गया तो उसके पास कोई सिक्योरिटी नहीं है, सोशल सिक्योरिटी नहीं है, या फिर बुढ़ापे में बाल बच्चा भगा दिया या फिर बुढ़ापे में काम नहीं बचा तो कहाँ जाएँगे, तो बुढ़ापा के लिए बड़ा सरदर्द हो जाता है। या कोरोना के काल में आप देखिए, जिनकी नौकरी चली गई, बिजनेस खत्म हो गया, उनके पास कुछ नहीं था, बहुत से लोग मतलब भूखे मर रहे थे लोग वहां पे, समाज ने कुछ दे दिया तो चलो, नहीं तो बहुत दिक्कत हो जाता। तो ऐसे कंडीशन में इन बेरोजगारों के लिए क्या था, तो उसी के लिए बनाया गया था पीएफ अकाउंट। ये एक तरह का गुल्लक होता है, जैसे हम लोग पैसा डाल देते हैं ना गुल्लक में, बचपन में आप लोग भी डाले होंगे, अगर हिंदी मीडियम वाले होंगे तब, सीबीएसई वालों का क्या ही पूछना, वो लोग गुल्लक भी रखता है लोग, तो जितना का जितना गुल्लक में पैसा नहीं रहता है ना सीबीएसई वालों का, उससे महंगा उन का गुल्लक रहता है। <laughs> अलगे दुनिया का ऐसा। हम लोग का तो ये बचपन में हम लोग एक रुपया खरीद के लाते थे और घटता था ना तो उसमें से तनी तनी निकाल लेते थे, पूरा नहीं फोड़ देंगे तो खत्म हो जाएगा। तो ऐसे ही एक गुल्लक सरकार ने बनाया है, जिस गुल्लक को कहते हैं Provident Fund. अब बार बार Provident Fund या भविष्य निधि तो कहेंगे नहीं, इसलिए इसे क्या कहते हैं, पीएफ कहते हैं, Provident Fund शॉर्टकट में। अब हम इस Provident Fund के बारे में डिटेल से समझते हैं, है क्या ये। Provident Fund एक तरह का खाता है जो आपके अकाउंट में ऑटोमेटिक काट के उस गुल्लक में रख दिया जाता है। पीएफ क्या है, एक अकाउंट है, जैसे आपका saving account, current account, recurring account इस तरह होता है ना, उसी तरह पीएफ अकाउंट होता है। ये एक ऑटोमेटिकली काट दिया जाता है ताकि आपके सोशल सिक्योरिटी हो सके, बुढ़ापा में किया जा सके। ये एक ये लॉन्ग टाइम के लिए होता है, ये नहीं कि आज रखे दो साल बाद निकाल दे, ये बुढ़ापा वगैरह के लिए होता है, दस साल, बीस साल, चालीस साल, इस तरह बुढ़ापा के लिए लॉन्ग टाइम, और एकदम सिक्योर मनी होता है, ये ना लूट सकता है ना कुछ, इसकी गारंटी सरकार लेती है, रिस्क फ्री होता है। जैसे शेयर मार्केट कैसे रिस्क वाला होता है, राजा बना देगा नहीं तो भिखारी बना देगा, उस तरह से होता है ये Provident Fund यानी पीएफ अकाउंट। अब ये पीएफ अकाउंट दो टाइप का होता है, एक मतलब जो नौकरी करने वाले लोग हैं उनके लिए employed provident fund EPF, E से एम्प्लॉयड, अब Provident Fund EPF हो गया। और एक जो नौकरी नहीं कर रहे हैं, कहीं थोड़ा मोड़ा बिजनेस है, दुकान है वगैरह है, तो इन लोग के लिए, पब्लिक के लिए, आम पब्लिक के लिए भी एक Provident Fund है पीपीएफ। तो आप देखिए बार बार इतना मत समझिए, दोनों को पीएफ ही कहते हैं। पीएफ मतलब भविष्य निधि, बुढ़ापा या आने वाले वक्त में काम आता है ये। बस ये नौकरी करने वालों के लिए ईपीएफ होता है, और जो नौकरी वगैरह नहीं कर रहे हैं, छोटे मोटे दुकान है, बिजनेस व्यापार कर रहे हैं, उनके लिए पीपीएफ होता है। दोनों एक प्रकार है किसका, पीएफ अकाउंट का, इसलिए अमूमन दोनों को लोग पीएफ ही कहते हैं। हालांकि हम दोनों में अंतर बताएंगे कभी, लेकिन बीच बीच में हम पीएफ बोलेंगे तो आप समझिएगा। चलिए हम दोनों में अंतर समझ जाते हैं।
ये है आपका EPF. EPF मतलब नौकरी करने वालों को, तो EPF में तो नौकरी वाले आ जाएँगे लोग, और पीपीएफ पब्लिक Provident Fund सामान्य पब्लिक आ जाएँगे लोग। समझिए अब दोनों में क्या अंतर है। ये कंपलसरी लगाना होता है, ये कंपलसरी उस व्यक्ति को जमा करना ही पड़ता है। ये कंपनी की ज़िम्मेदारी होती है जिस कंपनी में 20 से ज़्यादा कर्मचारियों को वेतन मिल रहा होता है, ठीक है, 20 से ज्यादा। अब जैसे मेरे मेरे पास अगर 16 कर्मचारी है तो हम पीएफ उनका नहीं खुलवाएँगे, लेकिन जिस कंपनी में, चाहे वो सरकारी हो चाहे वो प्राइवेट हो, तो उसमें क्या करती है कंपनी की ज़िम्मेदारी रहती है कि उस बंदे का एक गोल्लक यानी खाता खुलवा दे, उसे कहेंगे पीएफ अकाउंट करें। ये कितना दिया जाता है वर्कर्स को, मैं मतलब 12%। जैसे उसकी जितनी सैलरी देनी है ना, तो कंपनी क्या कहती है उसको फुल सैलरी नहीं देगी, उसमें से 12% क्या करेगी, भैया तुम पीएफ में भर दो, और जब तुम रिटायर होगे या नौकरी छोड़ के जाओगे तो हम ये खाता तुमको दे देंगे, ताकि फ्यूचर में यही पैसा रिटायरमेंट के टाइम पे मिलता है। तो लोगों को लगता है सरकारी में रिटायरमेंट में दुकान मिलता है, भैया वो हर महीने काट काट के रखा है, रिटायर होइएगा तो एक के बार दे देता है। समझ में आ गया? ये नौकरी करने वालों को, ऐसा नहीं कि केवल सरकारी, जैसे आप जियो में काम करिएगा, टाटा में काम कीजिएगा, उसमें 20 से ज्यादा कर्मचारी होते हैं, तो उसमें आपका भी पीएफ अकाउंट खुलेगा। और आप इंप्लॉय हैं तो आपके पीएफ अकाउंट के पहले क्या लगा दिया जाएगा, जैसे आप पीएफ तो Provident Fund हो गया, इंप्लॉय है तो EPF हो जाएगा। लेकिन अगर वही आप आम पब्लिक हैं, सब्जी है, चाय की दुकान है, तो आप एक आम पब्लिक है, तो आपके Provident Fund यानी पीएफ अकाउंट के आगे पब्लिक लगा दीजिएगा, पब्लिक Provident Fund हो गया। ये क्या है, ये ऑप्शनल है, कोई भी खुलवा सकता है। इसके लिए बस उसको चाहिए इंडिविजुअल व्यक्ति कोई खुलवा सकता है जिसके पास इनकम है, बस शर्त यह है कि वो भारत में रह रहा होना चाहिए। अगर भारत के ही अमेरिका में रह रहे हैं, काम करने आ रहे हैं, या जो सऊदी में काम करते हैं वो लोग नहीं खुलवा सकते इसमें। यहाँ समझ में क्या? अब बात आती है ये गोलकवा रहता कहाँ है, कहाँ गोलक रहता है? तो आम पब्लिक को कहा जाता है कि आम पब्लिक का जो पीपीएफ अकाउंट होता है यानी पीपीएफ, वो कहा जाता है कि आप या तो बैंक में खुलवा लीजिए या तो फिर आप पोस्ट ऑफिस में खुलवा लीजिए, आपके लिए कोई रोक टोक नहीं है, आप कहीं पे खुलवा सकते हैं। लेकिन जो कर्मचारी होते हैं, इंप्लॉय होते हैं, उनके लिए एक अलग बैंक है, वो उसको दुनिया के किसी आदमी से मतलब नहीं है, उसका काम है गोलक रखना, उसका नाम है ईपीएफओ। ई से हो गया तो EPF तो है ही है, ओ लगा दीजिए EP employed provident fund organisation. EPFO एक संग्रह, एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका काम है जो सरकारी या प्राइवेट कंपनी में जो जो काम करता है उसका पैसा अपने पास रखता है और कहता है हम रिटायरमेंट के टाइम देंगे। हम क्या देंगे रिटायरमेंट के टाइम, और जितना दिए है ना उसमें से और बढ़ा के देंगे। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो बस अंतर यही होता है कि जो इंप्लॉय लोगों का अकाउंट खुलता है वो ईपीएफओ के अंडर में खुलता है, और जो पब्लिक आम पब्लिक के लिए पीपीएफ खुलता है वो बैंक और पोस्ट ऑफिस में खुलता है। अब इसके लिए जिम्मेदार है श्रम मंत्रालय, उसके लिए श्रम मंत्रालय जिम्मेदार है, और इसके लिए बैंकिंग सिस्टम जिम्मेदार है यानी आरबीआई है। ये 12% आपकी सैलरी से काट लिया जाता है। इसमें आप इसमें आपको तो सैलरी मिल ही नहीं रही है तो 12% काटेगा क्या? अब आपका मन, आप हर महीने या हर साल आप 500 रुपया जमा कर दीजिए, या 500 से 1.5 लाख रुपया जमा कर सकते हैं। अब कोई सब्जी वाला है, अब वो सोचता है कि हम एक एक रुपया कर, मान के चलिए दो दो रुपया के हिसाब से सोच रहा है, साल भर में उसका भी लगभग सात सौ रुपया हो जाएगा। उस हिसाब से वो साल भर में पांच सौ पांच सौ से लेके डेढ़ लाख रुपए तक जमा कर सकता है। बशर्ते अंतर क्या है, इसे पोस्ट ऑफ़िस या बैंक में जाके जमा करना पड़ेगा। और इंप्लॉय Provident Fund में क्या होता है, उसकी सैलरी से कंपनी खुद ही काट लेती है और कहती है कि देख तुम्हारे एक लाख, मान के चलो तुम्हारा पचास हज़ार सैलरी है तो बारह परसेंट हम तुम्हारे में से डाल दिए किसमें, तुम्हारे ईपीएफओ के अकाउंट में, ईपीएफओ के अकाउंट में। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? किसी को दिक्कत? इसमें जो ब्याज मिलता है वो आठ से नौ परसेंट ब्याज मिलता है, यानी जितना पैसा जमा किए जब आपको सरकार लौटाएगी, ईपीएफओ लौटाएगी तो आठ से नौ परसेंट ब्याज देगी। जबकि इसमें जो आम पब्लिक के लिए है तो आम पब्लिक के लिए देख रहे हैं फिक्स भी नहीं है, कोई पांच सौ दे रहा है, कोई डेढ़ लाख दे रहा है, तो इसमें थोड़ा ब्याज कम मिलता है, उससे एक परसेंट कम। इसमें सात से आठ परसेंट ब्याज मिलता है, जबकि इसमें आठ से नौ परसेंट ब्याज मिलता है। यानी ब्याज के हिसाब से देखिएगा तो इन दोनों के हिसाब से ये थोड़ा सा अच्छा ब्याज दे देता है, एक परसेंट ज्यादा दे देता है। और इन ब्याज की जो तुलना होती है प्रत्येक तिमाही होती है, हर तीन महीना पे ब्याज दर बढ़ाया घटाया जा सकता है। सरकार अगर ब्याज बढ़ा देती है तो आपको फायदा है, सरकार घटा देती है तो आपको घाटा हो जाता है। अगर सरकार कह दे कि हम दस परसेंट ब्याज देंगे तो आप ही के पैसों पे ज्यादा ब्याज मिल जाता है। उसके बाद देखिए ये कब कंप्लीट होता है, तो ये इंप्लॉय लोगों के लिए है, ये वाला Provident Fund जो है भविष्य निधि इंप्लॉय के लिए है। तो कहा जाता है इसकी मेच्योरिटी यानी ये कब पूरा होगा, जब आप रिटायर यानी सेवानिवृत्त होंगे तब। अब ये तो बिजनेसमैन या छोटे मोटे व्यापारी के लिए था, ये लोग तो रिटायर होते नहीं है बेचारे, तो इनको कहा गया है देखिए आपका टोटल पैसा जो है वो पंद्रह साल बाद लौटाया जाएगा। आप कहेंगे काहे लौटा रहा है, तो सुनिए ध्यान से, आपका हर महीने जो 12 परसेंट ईपीएफ के रूप में यानी पीएफ अकाउंट में कट रहा था, वो जब आप रिटायर होंगे ना तो उसमें 9 परसेंट, आठ से नौ परसेंट ब्याज जोड़ के वही आपको दे दिया जाएगा। समझ में आ गया? उसी को कहा जाता है रिटायरमेंट के बाद भी सरकारी में पैसा मिलता है। इसमें भी है, आप पंद्रह साल तक जमा कीजिए और उसके बाद आपका जब पंद्रह साल बाद निकालिएगा तो आपको सात से आठ परसेंट जो उस समय का रेट रहेगा उस रेट से आपको पैसे मिल जाएंगे। अब आप एक बार में निकालिए या उसमें महीना महीना बनवा दीजिए। वैसे रिटायरमेंट के टाइम पे आप एक बार में पैसा निकालिए, महीना महीना बहन बनवा दीजिए। लेकिन मान के चलिए कि कोई व्यक्ति है, वो सरकारी कर्मचारी है या प्राइवेट कर्मचारी, मान के चलिए प्राइवेट है, तो प्राइवेट भी इंप्लॉय है, तो उसका भी जो Provident Fund यानी पीएफ अकाउंट होगा वो तो इंप्लॉय है तो ईपीएफ ही होगा। अब उसको बीच में पार्शियल विड्रॉल करना है, बीच में पैसा निकालना है, उसको रिटायरमेंट तक नहीं रखना है, तब तो कम से कम पांच साल बाद वो पार्शियल विड्रॉल कर सकता है, कम से कम पांच साल रखेगा। कब? एक कंडीशन है, उसके यहाँ शादी ब्याह पड़ गई बेटा बेटी का, या उसको दवा में इमरजेंसी आ गया, एजुकेशन के लिए लेना है, बेटा बेटी को पढ़ाना है, कहना है कि भैया इस सैलरी से नहीं हो रहा हमारा है, थोड़ा सा दे दीजिए, लड़का का फीस जमा करना है, तो शादी, मेडिकल, एजुकेशन या इमरजेंसी में आप पांच साल बाद कुछ पैसा निकाल सकते हैं, पार्शियल विड्रॉल, ही ना कि पूरा निकाल लेंगे। इसमें भी सेम कंडीशन है, पांच साल बाद पार्शियल विड्रॉल कर सकते हैं। कितना अच्छा है, जैसे आप भी गुल्लक रखते हैं तो जब देखते हैं कि कुछ नहीं हो रहा तो पार्शियल विड्रॉल कर देते हैं, कुछ सिक्का उक्का डाल के इसे निकाल लेता है एक दो रुपये आदमी, बचपन में निकाल लेता था। तो इसमें दोनों सेम होते हैं सब। इसकी सबसे बड़ी खासियत होती है इन दोनों की, ये दोनों की दोनों डेप्ट लाइबिलिटी जीरो होती है।
जैसे मान के चलिए कि मेरे पीएफ अकाउंट में, यानी Provident Fund, अब वो पीएफ अकाउंट दो दोनों टाइप के हो सकते हैं, या अगर हम इंप्लॉय हैं तो EPF और नॉर्मल पब्लिक है तो पीपीएफ, तो दोनों तो Provident Fund ही है ना पीएफ। मेरे पीएफ में चार लाख रुपया है सपोज़, और हम बैंक से कर्जा लिए हैं पाँच लाख रुपया, और हमरा ना खेत है ना घर है ना कुछ है। अब बैंक कहेगा ए हमरा पाँच लाख दो, हम कहेंगे कुछ नहीं है, तो बैंक कहेगा पीएफ अकाउंट में चार लाख है, हम पीएफ से निकाल लेंगे। तो सरकार कहती है खबरदार, पीएफ अकाउंट की लाइबिलिटी ज़ीरो होती है, डेप्ट लाइबिलिटी ज़ीरो होती है। हम करोड़ों भी कर्जा कर्जा ले सकते हैं, लेकिन उस कर्जे की भरपाई मेरे पीएफ अकाउंट से कोई नहीं काट सकता है। ये इसीलिए इसे कहा जाता है सबसे सिक्योर अकाउंट होता है, कोई काट ही नहीं सकता आपका यहाँ पे। दूसरा, ये ई ई ई एग्जेम्प्ट एग्जेम्प्ट एग्जेम्प्ट, यानी इस पैसे पर ब्याज भी नहीं मिलता है। जैसे सरकार को टैक्स नहीं मिलता, ब्याज का दिए टैक्स नहीं होता है, टैक्स फ्री होता है। जैसे हम बुढ़ापा में रिटायर हुए, हमको दस लाख रुपए पेंशन मिल गया, तो दस लाख रुपए सरकार भागो यहाँ पे, सच इतना यहाँ पे टैक्स लेने आओगे, एग्जेम्प्ट एग्जेम्प्ट एग्जेम्प्ट, टैक्स नहीं होता है। तो इसकी एक और फायदे होती है, रिस्क फ्री भी है और सिक्योर भी है, टैक्स भी नहीं देना होता। अब ये जो पीएफ अकाउंट होता है, Provident Fund, चाहे वो इंप्लॉय का Provident Fund हो या आम पब्लिक का Provident Fund हो, यानी पीपीएफ हो या EPF हो, ये एक इंसान का एक ही खुलता है। जैसे पैन कार्ड, आपका पैन कार्ड एक ही बनता है, परमानेंट अकाउंट नंबर आपका एक ही खुलता है। अब आप कहेंगे कि सर मान के चलिए कोई आदमी टाटा कंपनी में काम कर रहा था, तो उसका कंपनी में काम कर रहा है यानी EPF अकाउंट होगा, वो टाटा को छोड़ के महिंद्रा में जाएगा तब कोई दिक्कत नहीं है। ईपीएफओ जो डिपार्टमेंट है कहती है कि उसका जो अकाउंट है ना जिसमें 12 परसेंट टाटा डाल रहा था, टाटा छोड़ दिया ना, कोई दिक्कत नहीं, इसी अकाउंट में महिंद्रा डाल देगा। कल को महिंद्रा छोड़ के जियो में काम करने लगा, कोई बात नहीं, जियो इसमें डाल देगा। यानी एक व्यक्ति का पीएफ अकाउंट चाहे वो EPF हो या पीपीएफ हो, लाइफ में एक ही खुलता है, दोबारा दूसरा नहीं खुलता है। जैसे आप यूट्यूब पर एडसेंस एक नाम से एक ही बनता है, उसी उससे ही ऐड का पैसे उसमें आते हैं सब। तो ये एक इंसान का एक ही बनता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं होता है। वन पर्सन वन अकाउंट होता है, जैसे एडसेंस वगैरह की होती है सब। आप समझ में आ गया कि नहीं? इसमें कितना जमा करना होता है? बारह परसेंट, इसमें पांच सौ से लेके डेढ़ लाख। तो आप समझ गए पीएफ अकाउंट। अब इसी पीएफ को लोग इंप्लॉय है तो कहता है हमारा EPF है, और नॉर्मल आदमी है पब्लिक है तो कहता है पीपीएफ है। यहाँ पे दोनों में कोई खास का अंतर नहीं है। लेकिन समझिए, कुछ इंसान ऐसे होते हैं जिनका खेत भी है, कहीं पे बिजनेस उजनेस खेती चल रहा है, अच्छा खासा लाखों रुपए खेती से आ रहा है, तो कहता है कि यार हम अपनी सैलरी से बुढ़ापा के लिए महज 12 परसेंट कटवा रहे हैं, हम चाहते हैं कि 12 परसेंट से ज्यादा कटवा दे, 50 परसेंट कटवा दे। तो सरकार कहेगी ना हमरा बारह परसेंट कटबे करेंगे, हमरा इंप्लॉय का हम कितना काटते हैं, बारह परसेंट ही काटते हैं। हम पीएफ के अकाउंट में जो इंप्लॉय है उसका हम कितना काटते हैं, बारह परसेंट काटते हैं। तो क्या करना, हमरा ज्यादा काट लीजिए, क्योंकि अभी जवानी में हमको पैसा की कोई कमी नहीं है, इधर उधर से आ जा रहा है, ससुरालों से कुछ पैसा मिल जाता है।
तब इसके लिए कहा गया है कि अगर गवर्नमेंट इंप्लाई है, कौन है? गवर्नमेंट इंप्लाई, और वह गवर्नमेंट इंप्लाई कहता है कि हमको ज़्यादा पैसा कटवाना है, हमको क्या कटवाना है? ज़्यादा पैसा कटवाना है। तो सरकारी इंसान जब कभी भी कहता है कि नहीं, हमारा जो 12 परसेंट का लिमिट है इससे हम ज़्यादा पैसा रखना चाहते हैं ताकि हमको बुढ़ापा में ज़्यादा मिले, तो ऐसे Provident Fund को, ऐसे भविष्य निधि को हम जनरल Provident Fund कहते हैं, जीपीएफ कहते हैं। ये केवल सरकारी इंप्लॉय ही इसको कर सकते हैं। तो जीपीएफ वही खुलवा सकता है ना जिसका पहले से EPF यानी एम्प्लॉयड Provident Fund हो। अब मान के चलिए कोई टाटा में काम कर रहा है, कोई रिलायंस में काम कर रहा है, कोई महिंद्रा कंपनी में काम कर रहा है, तो वो कंपनी भी अपने कर्मचारियों के लिए क्या करती है, ये कंपनी भी अपने कर्मचारियों के भविष्य के लिए एम्प्लॉयड Provident Fund दे रही होती है। तो ये कंपनी वाले भी, प्राइवेट कंपनी के कर्मचारी भी अगर कहते हैं कि नहीं हमें जवानी से ज्यादा बुढ़ापे में पैसा की जरूरत है, हम भी अपने 12 परसेंट वाले लिमिट से बढ़वाना चाहते हैं, तो उनके Provident Fund यानी उनके भविष्य निधि को कहते हैं वॉलेंट्री Provident Fund. वो अपने मर्जी से ज्यादा देना चाहता है, वॉलेंट्री Provident Fund. तो जब कभी भी आप लिमिट क्रॉस करते हैं तो ये क्रॉस द लिमिट को दिखाता है कि जो 12 परसेंट का लिमिट है, अगर कोई सरकारी कर्मचारी अपना EPF Account यानी जो उसका EPF है, एम्प्लॉयड Provident Fund, अगर वो 12 परसेंट से ज्यादा दे रहा है, सरकारी है तो जीपीएफ, 12 परसेंट से ज्यादा दे रहा है तो इसे वीपीएफ होता है। ये नॉर्मली हम आपको बता रहे हैं। EPF में मैक्सिमम जो होता है 9 परसेंट मिलता है, जबकि आम पब्लिक के लिए पीपीएफ में 8 परसेंट मिलता है। उस हिसाब से तो इंप्लॉइड वाला थोड़ा सा ठीक ठाक है, लेकिन इन दोनों से अच्छा एक भविष्य निधि है रिटायरमेंट के लिए स्पेशल प्रोग्राम है, उसका नाम है NPS, नेशनल पेंशन स्कीम। ये पेंशन के लिए ही बना ही है। अब अगर आप ध्यान से देखेंगे तो EPF जो है इंप्लॉइड के लिए उन्नीस सौ बावन से बना हुआ है, और जो आम पब्लिक के लिए बनाया गया है 1968 में, यानी पीपीएफ जो आया था ये आम पब्लिक के लिए Provident Fund वो 1968 में आया था और इंप्लॉइड के लिए 1952 में आया था। और ये 2004 में नेशनल पेंशन स्कीम आया। ये कहा गया कि भैया इसके लिए कोई एज लिमिट नहीं है। 18 साल का लड़का है, अगर वो भी सोचता है कि बुढ़ापा में हमको पेंशन मिले, तो 18 से पैंसठ साल का आदमी कोई भी, ये ऑप्शनल है, वो हिंदुस्तानी रहना चाहिए, वो इसमें खुलवा सकता है। लेकिन इसका पैसा आपको रिटायरमेंट के बाद मिलेगा, क्योंकि इसका नाम है नेशनल पेंशन स्कीम। तो ये 60 साल तक इसकी मेच्योरिटी होती है, यानी आपको इसमें 60 साल तक पैसे डालने हैं। अब इसमें भी आप पार्शियल विड्रॉल कर सकते हैं, पांच साल बाद शादी पड़ गया बाल बच्चों का, इमरजेंसी आ गया, एजुकेशन में डालना है तो आप पार्शियल विड्रॉल कर सकते हैं। लेकिन सबसे मुश्किल पैसा निकालना है तो इसी में है, इसकी लिक्विडिटी एकदम लो होती है, ये आपको जल्दी पैसा निकालने नहीं देता है सब। जबकि देखिए अगर आप पीपीएफ देखिएगा या EPF देखिएगा, यानी इन दोनों Provident Fund में, तो पार्शियल विड्रॉल थोड़ा इजी था, लेकिन इसमें पार्शियल विड्रॉल बहुत ही टफ होता है। क्यों टफ होता है? क्योंकि जब आप कभी भी इसमें पैसा डालते हैं ना, तो कंपनी क्या करती है, आपके पैसे को थोड़ा सा म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर देती है और कुछ बॉन्ड में इन्वेस्ट कर देती है। तो कंपनी कमाती है और आपको ज्यादा पैसा दे देती है।
तो ये थोड़ा रिस्की होता है। इसमें क्या करते हैं, रिस्की होता है। इसमें भी आपको डेप्थ से कोई मतलब नहीं है, आप कितना भी कर्जा लिए रहेंगे आपके NPS अकाउंट से आपको पैसे नहीं काटे जाते हैं। ये ये भी टैक्स फ्री होता है, एग्जेम्प्ट एग्जेम्प्ट। इसमें लगभग आपको 10% रिटर्न मिल जाता है, 10%। जबकि आप याद कीजिए जो आपका पब्लिक Provident Fund था आम पब्लिक के लिए, उसमें मैक्सिमम जो मिल रहा था आपका 8% था। इंप्लॉइड के लिए जो Provident Fund था EPF, उसमें 9% मिल रहा था मैक्सिमम, इसमें 10% मिल जाता है। तो अगर हम आपसे कहें कि EPF पीपीएफ जो आम पब्लिक के लिए, यानी हो गया Provident Fund बुढ़ापा के लिए, तो पीपीएफ में मिला था आपका मैक्सिमम आठ परसेंट, इंप्लॉइड Provident Fund में मैक्सिमम नौ परसेंट और नेशनल पेंशन स्कीम में दस परसेंट। यानी पीपीएफ से अच्छा EPF, सबसे अच्छा NPS. यानी अगर आप सोचते हैं भविष्य निधि के लिए तो सबसे बेटर आपके लिए NPS है। लेकिन ये सब के सब आपको कहने के लिए है। आप देखिएगा तो हर साल महँगाई भी लगभग आठ से दस परसेंट बढ़ जाती है, तो आपको दस परसेंट एक्स्ट्रा मिलेगा तो आप समझिए उस समय तक तो उतनी महँगाई मिलके आपको बराबर कर दी चुकी रहेगी, बहुत ज्यादा प्रॉफिट नहीं देगी। ये आपको सिक्योरिटी देती है, बहुत प्रॉफिट नहीं, बहुत ज्यादा प्रॉफिट के लिए फिर आपको स्टॉक मार्केट या म्यूचुअल फंड, स्टॉक मार्केट में सेंसेक्स या निफ्टी में और बिटकॉइन वगैरह में होता है, ये तो बहुत, ये तो किसी और क्लास में समझाएँगे, स्टॉक मार्केट बिटकॉइन वगैरह वगैरह, ये थोड़ा ऊंची चीज है। तो आप PF Account समझ गए, लोग इसको भी पीएफ ही कहते हैं क्योंकि ये पीपीएफ है पब्लिक के लिए है, इसे भी लोग पीएफ ही कहते हैं। तो ये पीएफ मतलब समझ गए ना, भविष्य का जो पैसा होता है। इसके अलावा एक ग्रेचुटी होती है, उसको समझते हैं। देखिए ग्रेचुटी का मतलब होता है बोनस का पैसा जो पुराने कर्मचारियों को दिया जाता है, ग्रेचुटी उसे बोलते हैं। जो भी कंपनी, चाहे वो सरकारी हो चाहे वो प्राइवेट हो, जिसमें 10 से ज्यादा कर्मचारी काम करते हैं, किससे ज्यादा कर्मचारी, 10 से ज्यादा कर्मचारी काम करते हैं, उन्हें एक बोनस यानी ग्रेचुटी देनी पड़ती है। यह नियम 1972 में लाया गया था, लेकिन ये सबको नहीं दिया जाता है। जो कर्मचारी एक ही कंपनी में बिना मतलब बीच में इन्हें कि छह महीना दूसरे कंपनी में चल गए, एक ही कंपनी में अगर कोई कर्मचारी पांच साल या उससे ज्यादा काम कर दिया है तो वो आपका भरोसेमंद है, पुराना है, और आपकी कंपनी में 10 से ज्यादा वर्कर है, यानी थोड़ी बड़ी कंपनी है, तो ऐसे इंसान को बोनस पैसे दिए जाते हैं। अब आप कहेंगे कितना पैसा, तो साल जब खत्म होता है तो उसको 15 दिन का एक्स्ट्रा पैसा दे दिया जाता है, 15 days extra salary per year. तो एक साल में तीन सौ पैंसठ दिन का उसको सैलरी देते हैं। लेकिन अगर वो कर्मचारी पांच साल से पुराना, हालाँकि गवर्नमेंट इसे तीन साल करने वाली है बहुत जल्दी, तो उसे आपको पंद्रह दिन का एक्स्ट्रा ग्रेचुटी देना पड़ता है। यानी आप निकाल सकते हैं आधे महीने की सैलरी। अगर मान के चलिए कोई इंसान आपके साथ छह साल से काम कर रहा है और उसको आप हर महीने सैलरी देते हैं बीस हजार रुपया, तो बीस हजार माने महीने का सैलरी बीस हजार, तो पंद्रह दिन का कितना हुआ, दस हजार हुआ ना जी। पंद्रह दिन का तो देना है, पंद्रह दिन का दस हजार, तो उसको डेली बीस बीस हजार महीना देते रहिए देते रहिए। उसके बाद कहिए तुम बहुत पुराने हो, चलो साल का फर्स्ट खत्म हो गया साल, नया साल मुबारक, इस साल की सैलरी देंगे। पंद्रह दिन का तुम्हारा तीस दिन का होता है बीस हजार, पंद्रह दिन का लोगों दस हज़ार लोग को, ठीक है। हालाँकि देखेंगे तो ग्रेचुटी निकालने का फॉर्मूला भी होता है। फॉर्मूला होता है जो आपकी बेसिक सैलरी दिए गए, उसके बाद जो डेयरिंग अलाउंस दिए गए हैं, महँगाई वगैरह का भत्ता, इन दोनों को जोड़ दिया जाता है, फिर पंद्रह से गुणा कर दिया जाता है, फिर कितने टेन्योर, कितने साल से आप उसमें काम कर रहे हैं, छह साल, सात साल, दस साल, और उसमें छब्बीस दिनों से भाग दे दिया जाता है, क्योंकि ग्रेचुटी निकालते समय महीने को 26 दिन का ही रखा जाता है, संडे हटा के रख दिया जाता है। तो इस हिसाब से अगर मान के चलिए कि कोई आदमी है जिसकी सैलरी है चालीस हज़ार रुपया और बारह हज़ार रुपया उसको डीए मिल रहा है, यानी टोटल उसकी सैलरी कितनी हो जाती है, सैलरी प्लस डीए मिला के बावन हज़ार रुपया। तो ग्रेचुटी निकालने के लिए इन दोनों को जोड़ दिया जाता है, तो दोनों को जोड़े हैं तो बावन हज़ार रुपया यहाँ लिख देते हैं, बावन हज़ार गुड़े कितना दिन का सैलरी देना है तो पंद्रह से यहाँ गुणा कर देते हैं। मान के चलिए यह व्यक्ति दस सालों से काम कर रहा है, इसका टेन्योर यहाँ कितना लिख देते हैं दस साल, बटा कितना से भाग देना है छब्बीस से। जब आप छब्बीस से भाग देंगे तो छब्बीस दूनी बावन, यहाँ हो जाएगा दो हजार, यहाँ कितना हो जाएगा दो हजार, बस यहाँ। तो इस तरह देख रहे हैं आप, इसका 10 साल का टोटल ग्रेचुटी आ रही है तीन लाख रुपए। तो हर साल का 10 साल का ना है जी, हम तो यहाँ 10 साल निकाल दिए ना टोटल टेन्योर का, कि 10 सालों में इसे ग्रेचुटी के रूप में तीन लाख, तो हर साल इसे ग्रेचुटी कितनी मिलेगी, तो 10 साल का तीन लाख है तो हर साल का तीस हजार रुपया। तो इस प्रकार इसे ग्रेचुटी मिलेगी। तो ये एक प्रकार का क्या चीज है, बोनस होता है। बैंकिंग में अभी अगला टर्म जो आपको बताएँगे एनईएफटी, आरटीजीएस और आईएमपीएस, और उस सबके ऊपर ही आ गया है यूपीआई, और सबके ऊपर बाप बैठा है एनपीसीआई, ये अम्ब्रेला है। तो इसके इसके बारे में आप नेक्स्ट वीडियो में समझाएँगे। आई होप आप PF Account, पीएफ वगैरह समझ गए होंगे। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।